अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, टॉपिक का नाम है lysosome, जो कि बहुत आसान और सिंपल सा टॉपिक है। लाइसो का लफ्ज़ी मतलब होता है स्प्लिट करना, तोड़ना, और सोमा का मतलब होता है बॉडी। किसी भी बॉडी को तोड़ने वाला, स्प्लिट करने वाला जो ऑर्गेनली है सेल के अंदर, they are called lysosome है। अगर lysosome को देखा जाए कि सिंगल मेम्ब्रेन बाउंडेड ऑर्गेनली है, डिस्कवर करने वाला डेडोव है, जो बताता है कि अगर इसका शेप को देखा जाए, इसका स्ट्रक्चर को देखा जाए, ये स्फेरिकल है और साइज़ के लिहाज से 0.1 से लेकर 0.8 माइक्रोमीटर इसका डायमीटर होता है। इस lysosome के अंदर आपको डिफरेंट टाइप के सारे के सारे एंजाइम नज़र आते हैं, जैसे फॉस्फेटेज एंजाइम होता है, हाइड्रोलाइटिक एंजाइम होता है, जैसे आप कह सकते हैं प्रोटियास, लाइपेसिस, न्यूक्लियसिस, कार्बोहाइड्रेसिस, ये सारे के सारे हाइड्रोलाइटिक एंजाइम्स और फॉस्फेटेसिस एंजाइम सारे के सारे मौजूद होते हैं इसके पास, जिसका नाम क्या है, lysosome है। अगर बात करते हैं प्लांट के अंदर, तो प्लांट के अंदर जो सेंट्रल वैक्यूल होता है, सेंटर में जो वैक्यूल है वो एज अ फंक्शन अदा करता है lysosome के तौर पर। बैक्टीरिया के अंदर पेरीप्लाज्मिक स्पेस होती है, ये जो पेरीप्लाज्मिक स्पेस है ये सेल वॉल के अंदर मौजूद होती है, ये वर्क करता है एज अ lysosome के तौर पर। और अगर देखें रहे सारे यूकैरियोटिक सेल के पास आपको नज़र आता है lysosome, पर एक्सेप्ट एक सेल को छोड़कर उसका नाम है आरबीसी सेल। याद रखिएगा जितने भी फंजाई हैं सब फंजाई के पास काफ़ी ज़्यादा मैनी lysosome मौजूद होते हैं। अगर मैं कहता हूँ टाइप ऑफ lysosome, तो आपको मैं ये बता दूं कि जितने भी सेल्स हैं उनके अंदर पॉलीमॉर्फिक मेरे बच्चे अगर देखा जाए ये ऑर्गेनली कहलाता है। डिफरेंट टाइप्स के आपको lysosome वहाँ पे नज़र आते हैं और ये बेस करते हैं फंक्शन के लिहाज से। जैसे मिसाल के तौर पर एक lysosome को नाम देते हैं प्राइमरी lysosome. अब प्राइमरी lysosome हम कब कहते हैं, जैसे आर ई आर है, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ये अपने अंदर से सारे के सारे एंजाइम को बनाता है। ये एंजाइम जाते हैं गोल्जी अपरेटस के पास और गोल्जी अपरेटस इनको वेसिकल की शक्ल में कन्वर्ट कर देता है। जब ये वेसिकल की शक्ल में निकलते हैं, आप इसको गोल्जी वेसिकल भी कह सकते हैं क्योंकि गोल्जी अपरेटस से उतरे हैं, या आप इसको प्राइमरी lysosome का नाम देंगे। मतलब जब एंजाइम्स देखा रहे सिंथेसाइज करता है आर ई आर, उसको टेकन पकड़ लेता है गोल्जी बॉडीज, तो गोल्जी बॉडीज उसको पकड़ने के बाद उनको प्रोसेस को या उनको सबको चेंज करता है और बडिड ऑफ करता है गोल्जी वेसिकल की फॉर्म में। आप ऐसे lysosome का नाम देते हैं, they are called primary lysosome है, जो अभी अभी बना है, अभी काम नहीं कर रहा, काम करने से पहले they are called primary lysosome है। इसी तरह सेकेंडरी lysosome क्या होता है, जैसे ही प्राइमरी lysosome को देखा जाए ये काम करता है, मतलब ये फ्यूज़ होता है प्राइमरी lysosome फूड वैक्यूल के साथ। तो जैसे प्राइमरी lysosome फूड वैक्यूल के साथ जुड़ता है और इसके अंदर खुराक को तोड़ता है, उस वक्त फैगोसोम कहते हैं, या आप सेकेंडरी lysosome कहते हैं, या डाइजेस्टिव वैक्यूल कहते हैं। तीन नाम दे दिए हैं। मतलब प्राइमरी lysosome जब फूड वैक्यूल के साथ जुड़ेगा तो आप उस दौरान फैगोसोम या डाइजेस्टिव वैक्यूल या सेकेंडरी lysosome का नाम दे सकते हैं। जैसे primary lysosome plus food vacuole is equal to phagosome है।
इसी तरह एक रेजिडुअल बॉडी या टर्शरी lysosome का भी नाम देते हैं। आपको पता है जैसे फॉर एग्जांपल साइटोप्लाज्म से कोई भी फूड आता है जो अभी अनडाइजेस्टेड फूड है, वो सेल के अंदर जो कि साइटोप्लाज्म के अंदर से lysosome उसको पकड़ लेता है। जैसे lysosome उस खुराक को पकड़ता है जिसका नाम अनडाइजेस्टेड मटीरियल है, तो आप ऐसे lysosome को नाम देते हैं रेजिडुअल lysosome है। जैसे primary lysosome undigested material is equal to residual lysosome. तो जितना भी lysosome है वो कंटेन करते हैं, पकड़ के रखते हैं अनडाइजेस्टेड, अभी डाइजेस्ट नहीं हुआ, undigested material after absorption of digested food, उससे पहले कि वो डाइजेस्ट हो उसको तोड़ा जाए, ऐसे lysosome का नाम क्या है, they are called residual lysosome है। यूनिसेलुलर इन सारी चीज़ों को जो भी अनडाइजेस्टेड मटीरियल उसको रिमूव कर देता है एक्सोसाइटोसिस से, बाहर निकाल देता है अपने से। पर मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म इन चीज़ों को अपने अंदर पकड़ लेता है, सेल कैरी करके रखता है, और जब ये कैरी करके रखता है आप इसको नाम देते हैं लिपोफ्यूसिन ग्रैन्यूल्स। देखो लिपोफ्यूसिन फ्यूसिन ग्रैन्यूल्स का नाम देते हैं। तो इसी तरह एक वक्त में आप lysosome का नाम देते हैं ऑटोफैगिक lysosome, ऑटोफैगिक lysosome कह लें, ऑटोफैगोसोम कह लें या साइटोलाइसोसोम कह लें। साइटोलाइसोसोम, ऑटोफैगोसोम या ऑटोफैगिक lysosome का नाम दे सकते हैं। जैसे प्राइमरी lysosome अगर मिल जाता है डेड सेलुलर ऑर्गेनेली से, तो इसके मिलने के बाद प्राइमरी lysosome का नाम क्या बन जाएगा, ऑटोफैगोसोम है। अक्सर देखा जाए प्राइमरी lysosome फ्यूज हो जाता है, जुड़ जाता है, अटैच हो जाता है डेड ऑर्गेनिक या डेड सेलुलर ऑर्गेनेली के साथ, जैसे माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, क्लोरोप्लास्ट वगैरह हो गया, ठीक है। तो जैसे ही इसके साथ जुड़ता है ये माइटोकॉन्ड्रिया वगैरह मर जाते हैं, डाई हो जाते हैं आफ्टर टेन डेज, दस दिनों के बाद ये मर जाते हैं। फिर जो स्ट्रक्चर बनता है आप उस स्ट्रक्चर को नाम देते हैं, they are called autophagosome है। तो ऑटोफैगोसोम का मतलब प्राइमरी lysosome का जुड़ना डेड सेलुलर ऑर्गेनेली से और उसका मर जाना, डाइजेस्ट हो जाना, ऐसा जो स्ट्रक्चर बनता है देखो ऑटोफैगोसोम है। ह्यूमन लीवर के अंदर ये बहुत ज़्यादा यूज़ होता है रिसाइकल करने में मटीरियल को। फंक्शन के लिहाज से lysosome के बड़े फंक्शन हैं। एक फंक्शन है इंट्रासेलुलर डाइजेशन, एक है एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन। इंट्रा और एक्स्ट्रा में क्या फ़र्क है? अगर सेल के अंदर डाइजेशन होगी तो इंट्रा सेलुलर डाइजेशन है, अगर सेल के बाहर चीज़ों को तोड़ा जाएगा they are called extra cellular digestion है। इंट्रा सेलुलर डाइजेशन में याद रखिएगा सेल सबसे पहले फॉरेन सब्सटेंस, कोई भी चीज़ सेल के अंदर आती है बाहर से एंटर होती है फैगोसाइटोसिस से या पिनोसाइटोसिस, मतलब फैगोसाइटोसिस का मतलब सॉलिड मटेरियल का अंदर आना और पिनोसाइटोसिस का मतलब लिक्विड मटेरियल का अंदर आना। जैसे वो अंदर आता है कोई भी फॉरेन सब्सटेंस वो डाइजेस्ट होता है, उसको तोड़ा जाता है lysosome की मदद से। इस प्रोसेस को नाम देते हैं heterophagy. They are called hetero. Hetero का मतलब कोई भी चीज़ आ सकती है ना, सॉलिड भी आ सकता है, लिक्विड भी आ सकता है, कॉल्ड हेट्रोफैगी है। अक्सर औकात देखा गया जितने भी ओल्ड डेड सेल ऑर्गेनलीज होते हैं, जितने भी पुराने ऑर्गेनलीज होते हैं वो डाइजेस्ट हो जाते हैं, उनको तोड़ दिया जाता है lysosome की मदद से।
इवन स्टोर्ड जो फूड है, कोई भी खुराक है, वो भी क्या होती है, डाइजेस्ट होती है, डाइजेशन होती है जब स्टारवेशन, कहत का वक्त आता है, जब आपने रोज़ा रखा हुआ है या आपने काफ़ी देर तक खुराक नहीं खाई, उस दौरान सेल के अंदर जो स्टोर्ड फूड है ना उसकी डाइजेशन स्टार्ट हो जाती है। इस प्रोसेस को नाम देते हैं देयर कॉल्ड ऑटोफैगी। तो ऑटोफैगी का मतलब क्या है, ओल्ड डेड सेल ऑर्गेनेलिस का या स्टोर्ड फूड की डाइजेशन को कहते हैं देयर कॉल्ड ऑटोफैगी। सेल के अंदर हो रही ना, they are called intracellular digestion है। एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन में lysosome अगर देखा जाए, एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन में भी इन्वॉल्व होता है। अक्सर lysosome जो है ओस्टियोक्लास्ट का, ओस्टियोक्लास्ट वो सेल्स हैं बोन के जो बोन ईटिंग सेल है, मतलब कि हड्डी के वो सेल्स जो दूसरे सेल को खाते हैं, डिसोल्व करते हैं, वो ओस्टियोक्लास्ट है। इन सेल्स के अंदर जो lysosome है ना, ये डिसोल्व करता है अनवांटेड पार्ट्स ऑफ बोन, वो हड्डी का ना ज़रूरी हिस्सा, उसको मतलब अनवांटेड ना, जिसकी ज़रूरत नहीं है, उसको डिसोल्व करना, ये क्या है, एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन, सेल से बाहर निकल के काम होना, ठीक है। तो एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन आप देख सकते हैं फंजाई के अंदर भी होती है। एक फंक्शन है ऑटोलाइसिस। ऑटोलाइसिस में lysosome का दूसरा नाम है सुसाइडल बैग। सुसाइडल बैग क्या है, जैसे कि आपने समझना है कि lysosome अक्सर औकात समटाइम फट जाता है। जब वो फटता है ना तो पूरे सेल को डिसोल्व कर देता है, ख़त्म कर देता है कंप्लीटली। आप इसको ऑटोलाइसिस का नाम देते हैं। अक्सर ओल्ड सेल जितने भी होते हैं वो ख़त्म हो जाते हैं ऑटोलाइसिस से, जैसे डब्ल्यूबीसी पूरा का पूरा सेल ख़त्म हो गया, प्लेटलेट्स पूरा का पूरा प्लेटलेट्स ख़त्म हो गया, एपिथेलियल सेल। ये उस वक्त होता है जब lysosome इन सेल के अंदर फट जाए और अपने एंजाइम बाहर छोड़ दे और ये सब को ख़त्म कर दे, they are called autolysis है। हमारे जो एम्ब्रियो होते हैं ना हमारे ह्यूमन बीइंग के, उनकी टेल होती है, जैसे वो पैदा होते हैं तो टेल नहीं होती, तो टेल किसने ख़त्म की, ऑटोलाइसिस प्रोसेस ने। पर ऑटोलाइसिस प्रोसेस कौन कर रहा है, lysosome कर रहा है। टेडपोल जो फ्रॉग है ना, फ्रॉग, फ्रॉग के जो लार्वा है उसको कहते हैं टेडपोल, उसकी भी टेल होती है, तो फ्रॉग की टेल तो नहीं है, उसको किसने ख़त्म की, ऑटोलाइसिस प्रोसेस ने, पर जो करने वाला है दे आर कॉल्ड lysosome है। अच्छा, क्राइनफैगी क्या होता है? क्राइनफैगी बड़ा इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है। क्राइनफैगी क्या होता है? एंडोक्राइन ग्लैंड वो होते हैं जो हार्मोन को बनाते हैं। अगर ज़्यादा हार्मोन, एक्सेस हार्मोन एंडोक्राइन ग्लैंड में बन जाए तो इन एक्सेस हार्मोन को ख़त्म करना, डाइजेस्ट करना, ये भी lysosome की जिम्मेदारी है और इस प्रोसेस को नाम देते हैं क्राइनफोगी, क्राइनोफोगी सॉरी। तो क्राइनोफैगी का मतलब lysosome का ख़त्म करना एक्सेस हार्मोन को, they are called क्राइनोफैगी है, they are called क्राइनोफैगी। आखिरी फंक्शन इसका है एक्सोसाइटोसिस। एक्सोसाइटोसिस क्या है? एंजाइम्स अक्सर औकात रिलीज कर देता है, सॉरी lysosome अक्सर औकात एंजाइम रिलीज कर देता है अपने सेल से, ठीक है, मतलब सेल से बाहर खारिज कर देता है lysosome अपने एंजाइम को। जैसे एंजाइम बाहर छोड़ता है तो याद रखिएगा वहाँ पे वो चीज़ चेंज होना स्टार्ट हो जाती है या ब्रेकडाउन या डाइजेशन होना स्टार्ट हो जाती है। मैं एग्जांपल देता हूँ, हमारे पास जब भी बच्चा पैदा होता है तो कार्टिलेज होती है, वो कार्टिलेज चेंज हो जाती है बोन के अंदर ड्यूरिंग डेवलपमेंट। तो कार्टिलेज को बोन में किसने चेंज किया, किसने रिप्लेस किया? वो एंजाइम्स ने किया। वो एंजाइम्स किसके हैं? Lysosome के, जो कहाँ से आए हैं? Lysosome से आए हैं, पर आउटसाइड द सेल, सेल से बाहर निकल कर आए हैं। इसी तरह अक्सर देखा जाता है जो मैट्रिक्स और बोन है ना, बोन की मैट्रिक्स खाली जगह, वो भी टूट जाती है, ब्रोकन हो जाती है ड्यूरिंग रीमॉडलिंग ऑफ बोन। जैसे आपको इंजरी होती है, एक्सीडेंट होता है, उस दौरान बोन का मैट्रिक्स का ब्रोकन होना और उस दौरान ये ब्रोकन करने वाला, इसको दोबारा रिपेयर करने वाला, ये भी कौन होता है बेटा? Lysosome है। जज़ाकल्लाहुल खैर।